अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होगी। आज आप लोगों के साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ restaurant style type chicken angara की रेसिपी। बहुत टेस्टी बनकर रेडी होती है ये। इसका चिकन बहुत जूसी और टेस्टी होता है, फ्लेवरफुल रेसिपी है ये। आप लोग मेरे इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिए। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले मैंने एक कढ़ाई चढ़ाई है। सबसे पहले मैं यहाँ पर कुछ मसालों को भून लूँगी। यहाँ पे मसालों को मैं ड्राई रोस्ट कर रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने वन टेबल स्पून अक्खा धनिया लिया है, वन टेबल स्पून ज़ीरा लिया है और यहाँ पे कुछ सूखे गरम मसाले हैं। यहाँ पे दालचीनी, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, लौंग, काली मिर्च, चक्री फूल, तीन चार सूखे लाल मिर्ची भी इसमें ऐड कर दिए हैं और सारी चीज़ों को अच्छे से भून लेंगे। यहाँ पे मैं ड्राई फ्रूट्स में बादाम ऐड कर रही हूँ। आप बादाम या काजू कुछ भी ऐड कर सकते हैं जो आपके पास अवेलेबल है। ड्राई फ्रूट्स यहाँ पे ऑप्शनल है, यहाँ पे मैंने ऐड किया है क्योंकि ग्रेवी में थोड़ा सा रिच लुक आता है, वरना ड्राई फ्रूट्स के बिना भी इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा ग्रेवी का। तो यहाँ पर इसे अच्छे से भून लेंगे और फिर इसे ठंडा करके पीस लेंगे। यहाँ पे मैंने हाफ़ के जी चिकन लिया है। चिकन को अच्छी तरह से मैंने धो लिया था। इसके अंदर ऐड कर देंगे जो मसाले हमने पीस के रखे हुए, भुने हुए मसाले ऐड कर देंगे। यहाँ पे मैंने चार कांदों को इस तरह से फ्राई कर लिया था और इसे मैंने ठंडा कर लिया था और इसे इस तरह से हाथों की हेल्प से चूर के इसमें ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे कांदों को भी मैंने ऐड कर दिया है। अब इसमें ऐड कर देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। तो ये टू टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट इसमें ऐड कर दिया है मैंने। यहाँ पे टोमेटो प्यूरी ऐड कर रही हूँ। यहाँ पे चार टोमेटो को मैंने अच्छी तरह से ब्लेंड कर लिया था, वो इसमें ऐड कर दिया है। मीडियम साइज़ के चार टमाटर थे। और यहाँ पे दही ऐड करी हूँ। दही यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा लगेगा। यहाँ पे वन कप के करीब मैंने भरकर दही ऐड किया है। अब यहाँ पे red chilli powder ऐड कर रही हूँ। Two tablespoon red chilli powder मैंने यहाँ पे ऐड किया है। spices अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगली एडजस्ट कर लीजिएगा। यहाँ पे salt ऐड कर रही हूँ वन टेबल स्पून। और यहाँ पे गरम oil ऐड कर रही हूँ जिसमें मैंने ऑनियन फ्राई किया था, वही oil मैंने इसमें ऐड कर लिया है। तो ये खाने के चार बड़े चम्मच oil मैंने इसमें ऐड कर दिया है। pinch of turmeric भी ऐड कर रही हूँ। सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे और इसे रेस्ट पे छोड़ देंगे हाफ एन आवर के लिए। इसे ओवरनाइट के लिए भी ऐसे ही रख सकते हैं। कभी हमारे घर में गेस्ट आ रहे हो, हम ऐसे प्री प्रिपरेशन करके इस तरह से रख सकते हैं। मॉर्निंग में इसे उठ के फटाफट बना भी सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने हाफ एन आवर के लिए रखा था और उसके बाद में मैंने इसे गैस पे चढ़ा दिया है। और ये जो पानी इसमें दिख रहा है ये चिकन का ही पानी छूटा हुआ है। मैंने इसमें कुछ भी पानी ऐड नहीं किया है।
इसे स्लो फ्लेम पे रख के हमें अच्छे से पका लेना है चिकन गलने तक। यहाँ पे मैंने ट्वेंटी मिनट्स तक इसे ढककर पका लिया था। देखिए यहाँ पे इसका पानी थोड़ा सा सूख भी गया है और oil भी सेपरेट हो गया है। यहाँ पे मैं थोड़ा सा फूड कलर ऐड कर रही हूँ। फूड कलर भी ऑप्शनल है, बट मैंने ऐड किया है क्योंकि इससे कलर बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। और दो हरी मिर्चें ऐड कर दिया है। फूड कलर ऐड करके एक बार इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे और फिर इसमें ऐड कर देंगे लेमन जूस। तो यहाँ पे हाफ नींबू का रस मैंने इसमें ऐड कर दिया है, बींजों को अलग निकाल लिया है और जूस को इसमें ऐड कर दिया है। थोड़ा सा सॉल्ट भी ऐड कर रही हूँ क्योंकि सॉल्ट मुझे कम लग रहा था, तो हाफ टेबल स्पून के करीब मैंने सॉल्ट और ऐड कर दिया है इसके अंदर। फिर से एक बार इसे मिला लेंगे। यहाँ पे ग्रेवी तो ऑलमोस्ट रेडी है, बस हम अभी चेक कर लेंगे कि हमारा चिकन गला है या नहीं। तो देखिए यहाँ पे चिकन ऑलमोस्ट गल गया है, बस थोड़ा सा बाकी है। तो इसे ढककर हम थोड़ा सा और पका लेंगे पाँच मिनट तक। देखिए यहाँ पर मस्त हमारी ग्रेवी रेडी हो गई है। बस यहाँ पे एक लास्ट स्टेप करना बाकी है, हमें इसमें चारकोल स्मोक लगाना है ताकि ये बिल्कुल restaurant style type chicken angara बनकर रेडी हो जाए। तो मैंने यहाँ पे कोयले को जला लिया था, इसमें ऐड कर दिया है घी और इसे ढक लेंगे। स्मोक निकलने तक का गैस के फ्लेम को ऑफ कर देंगे। और देखिए मज़ेदार सी चिकन अंगारे की रेसिपी हमारी बनकर रेडी है। बहुत टेस्टी थी ये, बहुत यम्मी थी, इसकी खुशबू भी बहुत मज़े की आ रही थी। देखिए कितना अच्छा कलर भी आ गया है इसका, खाने में तो ये मज़ा ही आ गया। आप लोग भी इसे इस तरह से ज़रूर बनाइएगा, आप लोगों की फैमिली में भी इसे बहुत पसंद किया जाएगा। हमने इसे एंजॉय किया तंदूरी रोटी और ज़ीरा राइस के साथ में, कटे हुए कांदे और नींबू के साथ में इसे सर्व किया था। बहुत यम्मी बनकर रेडी हुआ था ये। आप लोग भी इसे इस तरह से ज़रूर बनाइएगा। और अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye, अल्लाह हाफिज़।